हुआ हेलो व्यूवर्स और वाचिंग मैं चैनल मैंज एक्सपूरियर आज हम प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं उसमें हैं हमें चार एक्सपूरेशन दी हैं और उनको हमें क्या क्या है एक्सपैंड and सिम्पनलिफाइएच अपडा फॉलोंग एक्सप्रेशन יन्amtि को पहले एक्सपैंड करना है息 smt करने का बाद यूजि उसको खोलना है और फिर उसको simplify करना है तो पहला हमारा part कहा है 5a plus 4b minus 3c minus 2a minus 3 upon 2b plus 3 upon 2c और part b हमारा 1 upon 2 times 2x plus 2 times x minus 3 और part c हमारा 2 upon 5 times 12p minus 5 plus 2p और part d हमारा 1 upon 2 times 8x plus 10 minus 6 times 1 minus 4x so let's move forward to solve our part a तो हम लिखेंगे solution अपना solution के बाद हम इस question को as it is उतारते हैं मिशा 5a plus 4b minus 3c negative of 2a minus 3 upon 2b plus 3 upon 2c अब देखें इस पर हमें पहले expand करना है expand का मतलब होता है खोल देना तो expansion के अंदर हम क्या गयर होते हैं हमेशा पहले bracket को हम solve करते हैं तो this implies that तो सबसे पहले जो हम operation करेंगे वो हम इस round bracket को हम इसको open करेंगे तागे पूरी जो expression है वो expand हो जाए तो यह 5a है तो माइनस से जब यह multiply होगा माइनस into plus क्या होता है माइनस आ जाएगा 2a और अब अंदर वाली टर्म जो second time है वो negative sign के अंदर है जब negative को negative से multiply करेंगे तो positive हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा positive 3 upon 2b और फिर last हम हमारी के plus के अंदर है 3 upon 2c तो जब वो negative से multiply होगी तो minus into plus minus आ जाएगा 3 upon 2c तो यह हमारा expansion का part complete हो गया अब हमने इसको simplify करना है अब simplify करने के लिए हम क्या करते है like terms को एक साथ लिख देते हैं तो like terms हमारा पस कौन-कौन c है यहनि a, b और c है तो पहले हम a terms को एक साथ लिख लेंगे 5a minus 2a फिर b terms को हम एक साथ लिख लेंगे 4b और plus 3 upon 2b और फिर हम c terms को लिख लेंगे minus 3c minus 3 upon 2c तो यह तो बहुत असानी से हो जाएगा 5a minus 2a कितना बजाएगा हमारा पास 3a और इन दोनों terms के लिए हम lcm निकाल लेंगे तो lcm इन दो terms का 2 आएगा तो नीचे यहाँ पर 1 है तो 1 2 को 2 times divide करेगा तो quotient हमारा 2 आएगा तो हम numerator को 2 से multiply कर देंगे 248b और यह तू जो है lcm को यह one time divide करेगा 2 1s2 तो 1 numerator से multiply हो जाएगा 3 1s3b और यहाँ पर हम प्लस कर देते हैं और इनका क्या निकले का lcm टू निकले का इनका भी तो यहाँ पर जो नीचे 1 है 1 2 को 2 times divide करेगा तो 2 into minus 3 negative 6 c आ जाएगा हमारे पास और यह 2 इस 2 को one time करेगा तो one quotient आएगा तो minus 3 को जो मैं one से multiply हो जाएगा तो minus 3 ones are minus 3 c तो अब हम आगे next step में आप सिंप्लिफा करें लेंगे यह तो हमारी पैडिटर मा गई 3a और यह 8b और प्लस 3b कितने हो जाएंगे 11 प्लस 11 अपॉन 2b और प्लस minus 6c और minus 3c minus 9c यानिके minus 9 upon 2c अब इस वाले ब्रैकिट को भी open कर देंगे minus plus से multiply हो जाएगे 3a plus 11 upon 2b plus into minus minus 9 upon 2c so this is the answer of our part a now let's move forward to solve our part b part b किन्दा हमा पस expression दीवे 1 upon 2 times 2x plus 2 times x minus 3 तो पहले तो हम इसको as it is लिखेंगे solution 1 upon 2 times 2x plus 2 times x minus 3 और ये अच्छा जब हमारे पास ब्रैकिट्स आते हैं तो हम inner most जो ब्रैकिट होता है उसको सबसे पहले solve किया जाता है तो this implies that देखें ये जो है आउटर ब्रैकेट्स है और ये इनर ब्रैकेट्स हैं तो ये पहले solve होंगे तो 1 upon 2 ये as it is आएगा square bracket start 2x plus अब यहां पर हम expansion अपनी पहले start करेंगे यहनिके distributive law use करेंगे distributive law क्या होता है कि जो बाहर जो term होती है उससे अंदर की डोनों terms को multiply कर देता है यानिके 2 पहले x से multiply हो जाएगा 2x और plus minus minus 2 into 3 2 3 6 तो ये हमारा inner bracket solve हो गया अब हम वापस क्या रहे गया है square bracket अच्छा अब हम इसको पहले simplify कर लेंगे बाहर वाली टर्म से multiply करने से पहले नहीं कि 1 upon 2 into 2x into 2x 4x minus 6 अब ये जो है bracket किसा solve परेंगे हैं बाहर वाली टर्म से हम इन दोनों terms को multiply कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा 1 upon 2 into 4x plus minus minus 1 upon 2 into 6 तो ये 2 1s are 2 and 2 2s are 4 तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास 2x बन जाएगा और 2 1s are 2, 2 3s are 6 तो ये क्या जाएगा minus 3 so this is the answer of our part b now let's move forward to solve our part c part c के अंदर में expression दी भी है 2 upon 5 times square bracket 12p फिर negative of 5 plus 2p तो सबसे पहले तो हम solution लिखेंगे और expression को as it is उतारेंगे 2 upon 5 times square bracket start 12p minus 5 plus 2p तो जैसे हम हम पहले discuss कर चुके हैं कि हम expansion के अंदर जब हम expand कर रहे होता है expression को तो सबसे पहले हम inner most जो brackets होते हैं उनको solve करते हैं this implies that 2 upon 5 12p अब ये अंदर वाली जो दोनों terms हैं वो negative हो जाएंगे इसलिके वो negative से multiply हो रही हैं तो ये क्या हो जाएंगे इसको solve negative 5 यानि ये plus में थी तो इसका sign negative हो गया और ये भी plus में तो इसका sign negative हो जाएगा negative into plus negative होता है 2p अब हम इसको simplify कर लेंगे 12p और negative 12p negative 2p को this implies that 2 upon 5 12p में से आप 2p माइनस कर दें तो 10p बचते हैं आपके बास 10p माइनस 5 10p sorry p लिखना भूल गया हो 10p माइनस 5 अच्छा अब उसके बाद हम क्या करेंगे 2 upon 5 से हम इन दोनों terms को multiply कर देंगे 2 upon 5 into 10p माइनस 2 upon 5 into 5 तो यह 5 बंदा 5 5 टू जा 10 टू इंट टू इंट टू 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 जा 4p और 5 बंदा 5 5 बंदा 5 तो यहां पर क्या बचेगा only 2 minus 2 तो यह हमारे पास बच जाएगे हमारे पास यह expression आ जाएगे 4p negative 2 this is the answer of our part c part d में हमें जो expression दीविए हो है 1 upon 2 times 8x plus 10 minus 6 times 1 minus 4x तो हम solution start करते हैं अपना सबसे पहले तो हम as a practice जो हमारी एक हम as it is question को उतारते हैं 1 upon 2 square bracket 8x plus 10 minus 6 times 1 minus 4x तो हम हमेशा जब expansion कर रहे होते हैं तो हमेशा innermost bracket को पहले solve करते हैं तो this implies that 1 upon 2 8x plus 10 अब negative 6 से यह दोनों terms multiply हो जाएंगी तो 6 1s are 6 तो negative 6 आ गया यह और minus into minus plus 6 4s are 24x तो यह तो हमारा inner bracket solve हो गया अब हम क्या करेंगे like terms जो है 8x और 24x और यह दो constant number income simplify कर लेंगे add और subtract हो जाएंगी तो यहां पर क्या हो जाएगा 1 upon 2 8x और plus 24x कितने हो जाएंगे 32x और 10 में साब 6 minus करते हैं तो आपको पास क्या भीचता है 4 तो अब क्या करेंगे हम 1 upon 2 से इन दोनों terms को multiply कर देंगे this implies that 1 upon 2 into 32x plus 1 upon 2 into 4 तो अब क्या हो जाएगा 2 बंदा 2, 2 16s are and 2 बंदा 2 and 2 2s are तो अब यह क्या बच जाएगा वापस 16 बंदा 16 into 16x plus 2 बंदा 2 so this is the answer of our party उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई जोगी तो प्लिस इस वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकाउन के बटन को जुरूर प्रेस कीजेगा क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँगा तो आपको उसका नोडिफिकिशन मल जाएगा तक य। वरी मुच्छ